सत श्री अकाल, नमस्कार हमारे सभी किसान भाइयों को। मैं शमशेर सिंह विरक का बने FarminggYan चैनल के साथ। किसान भाइयों, आज का वीडियो हम लेके आए हैं मक्के की वैज्ञानिक खेती। जो किसान भाई हमारे मक्के की खेती पहली बार करने जा रहे हैं या जो किसान भाई मक्के की खेती करते चले आ रहे हैं, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ मुख्य बातें बताने वाला हूं मक्के की खेती पे, जिससे अधिक पैदावार ली जा सकती है। तो जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और पास वाली घंटी को भी ज़रूर दबा दें, जिससे आने वाले सभी वीडियो आप सभी तक किसान भाइयों बराबर पहुंचते रहें। आलू की फसल लेने के बाद और गन्ना कटाई करने के बाद जो खेत खाली होते हैं तो मक्का बुआई करने के साथ किसान भाई अतिरिक्त आय भी कमा सकते हैं। कम पानी में भी मक्का का उत्पादन अच्छा हो सकता है। मक्का की फसल साल भर लगाई जा सकती है। हालांकि रबी के मौसम में इसकी उत्पादकता ज़्यादा मिलती है। प्रति हेक्टेयर बीज की भी लागत कम पड़ती है। मक्के की फसल से अनाज के साथ पशुओं के लिए हरा चारा भी उपलब्ध होता है और मुर्गियों का फीड भी तैयार किया जाता है। ज़रूरत पड़ने पर हरे भुट्टे भी मिल सकते हैं। मक्का का इस्तेमाल कई तरह के उद्योगों में भी होता है, लिहाजा किसान को आय एक नई सारे जरिए मिलते हैं। बुआई का समय, मक्के की खेती तीन ऋतुओं में की जा सकती है। खरीफ में जून से जुलाई तक की जाती है, रबी में अक्टूबर से नवंबर तक की जाती है, जायद में फरवरी से मार्च तक की जा सकती है। जलवायु और भूमि, मक्का की फसल के लिए बुआई के समय जलवायु के साथ 18 से 30 डिग्री तापमान होना चाहिए। मक्का की खेती के लिए लगभग सभी प्रकार की कृषि योग्य भूमि में की जा सकती है, लेकिन अच्छी पैदावार के लिए जल निकास वाली वायु संचार और दोमट व बलुई दोमट मिट्टी होना चाहिए। और परंतु अधिकतम पैदावार के लिए गहरी उपजाऊ दोमट मिट्टी उत्तम होती है। पीएच मान जो है कम से कम 6.5 से 7.5 के मध्य होना चाहिए। फसल में पोषक तत्वों की पूर्ति के लिए जीवांश तथा रासायनिक खाद का मिला जुला प्रयोग बहुत लाभकारी पाया गया है। खाद एवं उर्वरकों की सही संतुलित मात्रा का निर्धारण खेत की मिट्टी परीक्षण के बाद ही तय किया जाना चाहिए। मक्का बुआई से 10 से 15 दिन पूर्व 10 से 15 टन प्रति हेक्टेयर सड़ी हुई गोबर की खाद खेत में अच्छी तरह से जरूर लगाना चाहिए। फर्टिलाइजर प्रयोग 10 किलोग्राम जिंक सल्फेट प्रति एकड़ जरूर लगाना चाहिए किसान भाइयों। 150 kilogram nitrogen, 75 kilogram phosphorus, 60 kilogram potash प्रति हेक्टेयर की दर से प्रयोग करें। जो एक तिहाई नाइट्रोजन है वो बेसल डोज के साथ बुआई के समय दें। बाकी का नाइट्रोजन एक तिहाई घुटनों के बराबर जब अपनी फसल हो जाती है मक्के की, उस समय प्रयोग करें। बाकी एक तिहाई नाइट्रोजन फसल में झंडे आने के समय प्रयोग करनी चाहिए। तो किसान भाइयों, बुआई की जो दूरी है वो अच्छा उत्पादन लेने के कतार से कतार की 60 सेंटीमीटर दूरी रखें, पौधे से पौधे की दूरी 20 सेंटीमीटर रखें। किसान भाइयों, वैरायटियों की अगर बात की जाए मक्के की, तो आपके एरिया में रिकमेंडेड की गई ही वैरायटियों का चुनाव करके बुआई करनी चाहिए। और किसान भाइयों, हाइब्रिड यानी संकर प्रजातियों की बुआई करके अधिक पैदावार हमारे किसान भाई मक्के से ले सकते हैं। और किसान भाइयों, बात करें अगर खरपतवार नियंत्रण पे, तो विशेष हमारे किसान भाइयों को ध्यान रखना चाहिए, बुआई के समय खेत में नमी पर्याप्त होनी चाहिए, जिस कारण 30 से 35 दिन बाद पहली सिंचाई की आवश्यकता पड़े हमारे खेत में, तो जिससे यह होगा किसान भाइयों की खेत में खरपतवारों का जमाव कम होगा। और किसान भाइयों, चौड़ी पत्ती के लिए आप टू फोर डी प्रयोग करके रोकथाम कर सकते हैं। और किसान भाइयों, बुआई के समय यानी बीज अंकुरित होने से पहले 500 ग्राम एट्राजिन बुआई के तुरंत बाद छिड़काव कर दें, जिससे खरपतवारों का जमाव भी कम होगा। तो किसान भाइयों, इन बातों का अगर आप विशेष ध्यान रखते हैं तो अपनी फसल मक्के से अधिक पैदावार हमारे किसान भाई ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, अगर मेरी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो एक लाइक का बटन दबाएं और किसान हित में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज के लिए इतना था, अगली नई जानकारी के साथ इसी चैनल पे बहुत जल्द मिलेंगे। सभी किसान भाइयों को धन्यवाद।